हेलो दोस्तों, Online Study Point में आपका स्वागत है। और आज की जो हमारी वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे नोबेल प्राइज़ के बारे में, जो भी स्टैटिक क्वेश्चन इस टॉपिक से बनते हैं, Current Affairs के जो 2019 और 20 के क्वेश्चन इस टॉपिक से बनते हैं, सारी जो भी रेलेवेंसी है इस टॉपिक की, and specially this is for RRB NTPC, क्योंकि अभी NTPC का एग्जाम चल रहा है, आप लोग सभी एनालिसिस देख रहे होंगे I hope. तो उसमें डेली जो है NTPC में नोबेल प्राइज़ से क्वेश्चन बन रहा है। सो हम यहाँ पर top 50 questions with extra detailing cover करने वाले हैं। सो इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा देखेंगे, स्किप मत करिए, ठीक है ना। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर आपको डेली वीडियो मिले तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें एंड शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, जिससे सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और भी ज़्यादा अपडेट्स के लिए आप हमें टेलीग्राम, फेसबुक एंड इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, लेकिन फिर भी अगर आप लिंक के द्वारा जो है नहीं जुड़ पा रहे हैं तो आप टेलीग्राम पर directly online study point search कर सकते हैं। इसके अलावा जो Unacademy है, Free Mock Test Series जो है वो लेकर के आया है, ओके, फॉर दी स्टेनोग्राफर। इसके अलावा मैं बात करूँ जो Lucent daily T twenty test series है by the Varun Awasthi sir, ठीक है ना, जो कि 4 January से स्टार्ट हो गई है, 15 January तक के लिए है, जिसमें लूसेंट के जो जीएस का gk का पोर्शन है उसके डेली 20 क्वेश्चंस का टेस्ट यहाँ पर होगा और उसका एनालिसिस भी कराया जाएगा, ठीक है। previous year questions की टेस्ट सीरीज़ 4 January से स्टार्ट हो गई है, जो कि 16 January तक चलने वाली है। इसके अलावा प्राइस हाइक हो गया है Unacademy पर। सो आप लोगों को क्या करना है, Unacademy का एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, उस पर हमारा जो Referral Code है that is online study point, आप वो अप्लाई करेंगे, जिस पर आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। ओके, सो हमारा जो नया channel that is my exam आपकी NTPC के लिए बनाया गया है, आप जाकर के इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। सो, देखिए, पहला क्वेश्चन देखने से पहले मैं आपको बताऊंगी कि जो नोबेल प्राइज़ के बारे में है तो कितनी फील्ड में दिया जाता है। ये अभी हाल ही में NTPC में क्वेश्चन दिया पूछा गया था। 6 फील्ड्स में इसको दिया जाता है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, फिजियोलॉजी या फिर मेडिसिन, लिटरेचर या फिर पीस, ठीक है। इसके अलावा कौन सी संस्था है जो ये देती है, तो देखिए जो मैं बात करूँ, पहले हम बात करेंगे कंट्री की, तो जो स्वीडन है उसमें सारे नोबेल प्राइज़ दिए जाते हैं सिर्फ और सिर्फ पीस प्राइज़ को छोड़ के, ठीक है। जो नोबेल पीस प्राइज़ है, शांति का पुरस्कार है, ये दिया जाता है इन दी नॉर्वे, ठीक है। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। जो रॉयल स्वीडिश अकेडमी है, royal Swedish Swedish academy of science, ये फिजिक्स और केमिस्ट्री में देती है। फिर इसके अलावा Nobel assembly at the Karolinska institute, ये फिजियोलॉजी और मेडिसिन में देती है।
इसके अलावा जो स्वीडिश अकेडमी है ये लिटरेचर में देती है। फिर जो नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी है ये देती है पीस में, ठीक है। इसके अलावा मैं बात करूं जो है आपका सेवरेजेस रिक्स बैंक, ये इकोनॉमिक्स में देता है, ठीक है ना। सो, सबसे पहले 1901 में जो है इसकी शुरुआत हुई थी, लेकिन इकोनॉमिक्स में जो है 1969 में ये दिया गया था पहली बार, तो ये भी आपको याद रखना है। ओके, सो अब हम देखेंगे हमारा पहला क्वेश्चन कि जो अभिजीत बनर्जी हैं, ठीक है ना, जिनको 2019 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था, किस क्षेत्र में दिया गया था? तो 2019 का जो नोबेल प्राइज़ है ये दिया गया था इन्हें in the field of economics, यानी कि अर्थशास्त्र, ठीक है। सो अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स में ये इनको दिया गया। इनके साथ साथ इनकी वाइफ थी, उनको भी दिया गया था। नेक्स्ट हम चलेंगे आगे। अभी हाल ही में NTPC में जो है क्वेश्चन पूछा गया था कि पहले भारतीय जिनको नोबेल प्राइज़ दिया गया था वो कौन थे? तो पहले भारतीय में बात करूं जिनको नोबेल प्राइज़ दिया गया वो कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर थे। इनको कब दिया गया? 1913 में दिया गया। किस क्षेत्र में दिया गया था? तो ये दिया गया था in the field of literature, ठीक है। और इनकी जो रचना थी दैट वाज गीतांजलि, उसके लिए जो है ये दिया गया था। नेक्स्ट हम बात करेंगे मदर टेरेसा को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो मदर टेरेसा की मैं बात करूं, ठीक है ना, सभी ने इनका नाम सुना होगा। मदर टेरेसा को जो नोबेल प्राइज़ दिया गया था ये दिया गया था in the field of peace, ठीक है ना। शांति के क्षेत्र का जो नोबेल प्राइज़ है किसको दिया गया था? तो ये दिया गया था मदर टेरेसा को, ठीक है ना। नेक्स्ट हम चलेंगे अर्थशास्त्र में हम बात करें के क्षेत्र में सबसे पहला नोबेल पुरस्कार किसको दिया गया था? तो अर्थशास्त्र का जो पहला पुरस्कार जो कि 1969 में दिया गया, तो रैगनर फ्रिश और जैन टिबरजैन, यानी कि सी जो है करेक्ट आंसर होगा। ओके, नेक्स्ट हम देखेंगे नोबेल पुरस्कार पहली बार कब दिए गए थे? तो नोबेल पुरस्कार पहली बार 1901 में दिए गए थे। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सबसे पहले अर्थशास्त्र में कब दिए गए, तो उन्नीस सौ उनहत्तर में। नेक्स्ट देखेंगे 2020 में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? 2020 में ये दिया गया है लुइस ग्लूक को, और ये जो है बिलोंग करती हैं यूएसए को, ठीक है। नोबेल पुरस्कार किस वैज्ञानिक की याद में दिया जाता है? तो ये दिया जाता है अल्फ्रेड नोबेल, ठीक है ना, नाम से ही हमें पता चल रहा है। ओके, अल्फ्रेड नोबेल, उन्होंने काफ़ी सारे इन्वेंशंस किए थे, ठीक है। डब्ल्यू एफ पी, जिसको जो हमारा वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है, ठीक है ना, यूनाइटेड नेशंस की एक बॉडी है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, सो इसको इस बार का 2020 का जो है नोबेल पीस प्राइज़ दिया गया है, ठीक है ना, इसलिए इसका जो मैं बात करूं फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है। डब्ल्यू एफ पी की पेरेंट जो ऑर्गेनाइजेशन है, संस्थान कौन सा है? तो यूनाइटेड नेशन है। यूनाइटेड नेशन से भी बहुत क्वेश्चन बन रहे हैं, ठीक है ना। कल उनके आठवें प्रमुख पूछे गए थे जो कि बंकी मून है, और करंट जो है वो एंटोनियो गुटेरस हैं, मुख्यालय न्यूयॉर्क में है, 1945 में इसको स्टैब्लिश किया गया था।
अल्फ्रेड नोबेल का जन्म कब हुआ था? तो अल्फ्रेड नोबेल का जन्म 21 अक्टूबर 1833 को हुआ था, ठीक है। W F P world food programme का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? रोम, इटली में है। 2020 का अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार जो है उससे किसे सम्मानित किया गया है? तो ये ऑक्शन की थ्योरी के लिए दिया गया है पॉल मिलग्राम और रॉबर्ट विल्सन को, ठीक है ना। सी जो है करेक्ट आंसर होगा। आ, मैं बात करूँ डब्ल्यू एफ पी यानी कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो डेविड बेस्ले हैं, ठीक है ना। साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान कराता? तो ये मैंने आपको बता दिए थे सारे, क्या बताया था मैंने आपको? तो आंसर है इसका स्वीडिश अकेडमी, ठीक है ना। तो मैंने आपको सारे बताए थे, फिजिक्स का कौन देता है, केमिस्ट्री का कौन देना है देता है, तो ये सारे आपको याद होने चाहिए जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिए थे। साहित्य के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार कौन देता है? स्वीडिश अकेडमी देती है, ठीक है। इकोनॉमिक्स में कौन देता है? जो है सेवरेजस रिक्स बैंक देता है। इसके अलावा पीस प्राइज़ जो है नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी देती है, और जो रॉयल स्वीडिश अकेडमी है वो फिजिक्स एंड केमिस्ट्री में देती है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे हम, गणित का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है? तो हम देखेंगे नोबेल जो है मैथमेटिक्स की फील्ड में तो नहीं दिया जाता, लेकिन जो एबल पुरस्कार है उसको क्या कहा जाता है? नोबेल पुरस्कार कहा जाता है गणित की फील्ड का, ठीक है ना। अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कारों की शुरुआत कब हुई? तो मैंने आपको बता दिया 1969 में हुई। अल्फ्रेड नोबेल ने किसकी खोज की थी? वैसे तो अल्फ्रेड नोबेल ने बहुत सारी खोज की थी जिनमें एक डायनामाइट भी शामिल है। 2020 में रसायन विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से किन को सम्मानित किया गया है? तो जो दोनों हैं इमैनुअल शारपेंतियर और जेनिफर डॉडना, दोनों को ही जो है इन द फील्ड ऑफ, मैं बात करूं केमिस्ट्री में, इनको 2020 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। नोबेल पुरस्कार से तीन बार सम्मानित एकमात्र संगठन कौन सा है? तो संगठन है आपका अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस समिति, ये आपको याद रखना। सो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, पहली बार नोबेल पुरस्कार कब दिए गए थे? तो ये दिए गए थे 10 दिसंबर 1901 को, ठीक है ना। बेसिकली कब दिए जाते हैं? हर साल 10 दिसंबर को ही जो है ये दिए जाते हैं। और इकोनॉमिक्स में दिया गया था 1969 में। पहला नोबेल पुरस्कार किस महिला को दिया गया था? तो पहला नोबेल पुरस्कार दिया गया था मैरी क्यूरी को, ठीक है ना, जो पहली महिला थी, ठीक है ना, पहली ऐसी महिला जिनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था तो कौन है? मैरी क्यूरी हैं। रसायन विज्ञान क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान करता है? तो रसायन विज्ञान क्षेत्र में मैं बात करूं तो royal Swedish academy of science जो है वो नोबेल पुरस्कार प्रदान करती है। अल्फ्रेड नोबेल का जन्म स्वीडन के किस शहर में हुआ था? तो इनका जो जन्म है ये हुआ था स्टॉकहोम में, ओके। 2020 में चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार किसको दिया गया है? तो तीन लोगों को, Harvey J Alter, Charles M Rice and Michael Houghton, तीनों को जो है डी हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा, चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार 2020 का दिया गया है।
मैरी क्यूरी को नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया गया था? तो मैरी क्यूरी को नोबेल पुरस्कार भौतिकी में भी दिया गया था, ठीक है ना। आगे एक और क्वेश्चन हम देखेंगे, किसी एक क्षेत्र में अधिकतम कितने लोगों को नोबेल पुरस्कार प्रदान किया जा सकता है? तो अधिकतम जो है तीन लोगों को प्रदान किया जा सकता है। चिकित्सा क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान कराता है? तो आंसर है इसका करोलिंस्का इंस्टीट्यूट। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले सबसे कम उम्र की मलाला यूसुफजई को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो ये दिया गया था शांति का, ठीक है ना। और किस कंट्री को बिलोंग करती हैं? तो ये करती हैं पाकिस्तान को। नोबेल पुरस्कार को पहले मरणोपरांत दिया जाता था, इसे कब समाप्त कर दिया गया? तो उन्नीस सौ चौहत्तर में इसको समाप्त कर दिया गया। नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाली पहली महिला कौन थी? तो ये थी Baroness Bertha Sophie Felicita von Suttner. Okay, the Jungle Book नामक साहित्य के लिए किस साहित्य किसे साहित्य का नोबेल पुरस्कार 1907 में दिया गया था? सही आंसर इसका रुडयार्ड किपलिंग। नोबेल पुरस्कार पाने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? तो आंसर है मदर टेरेसा। हमने देखा था इनको पीस प्राइज दिया गया था। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले सबसे कम उम्र की व्यक्ति हैं मलाला यूसुफजई, ठीक है ना। शांति में दिया गया इनको शांति का नोबेल पुरस्कार, पाकिस्तान को बिलोंग करती हैं। प्रथम भारतीय कौन थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 में साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। रविंद्रनाथ टैगोर को किस रचना के लिए जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो इनकी रचना थी गीतांजलि। 2020 का नोबेल शांति पुरस्कार किसे मिला है? तो ये मिला है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को, जिसका हेडक्वार्टर रोम इटली में है। नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किए जाने पहले किए जाने वाली पहली महिला, ठीक है ना, काफ़ी बड़ा नाम है, Baroness Bertha Sophie Felicita von Suttner किस देश की रहने वाली हैं? तो ये हैं ऑस्ट्रिया की, ठीक है। रविन्द्रनाथ टैगोर को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो साहित्य के क्षेत्र में 1913 में। एक्सरे की खोज के लिए भौतिका भौतिकी का नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ एक में किसे दिया गया था? ठीक है, पहली बार विलहेम कॉनराड रॉन्टन को। रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था? तो उनको दिया गया था 1913 में। दो अलग अलग क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाली एकमात्र महिला, तो मैंने आपको बताया था मैरी क्यूरी हैं, ठीक है ना, भौतिकी और रसायन दोनों में। शांति क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान करता है? तो शांति के क्षेत्र में दिया जाता है नॉर्वे की संसद स्टर्टिंग द्वारा चुनी गई पांच संसदीय समिति, पांच सदस्यीय समिति के द्वारा, ठीक है ना। नोबेल पुरस्कार 1901 में सबसे पहले किसे दिया गया था? तो हेनरी डुनाट और फ्रेडरिक पैसेसे को, ठीक है, सी जो है करेक्ट आंसर होगा। नोबेल पुरस्कार 2020 में कितनी धनराशि दी गई है? तो मैं बात करूँ नोबेल पुरस्कार 2020 में जो राशि दी गई है वो 10 मिलियन स्वीडिश क्रोना या फिर eleven lakh eighteen thousand dollar, ठीक है, तो सी जो है करेक्ट ऑप्शन होगा। मैरी क्यूरी को दो बार नोबेल पुरस्कार दिया गया, एक 1903 में, एक 1911 में। किस किस क्षेत्र में दिया गया है? तो ये हमें बताना है भौतिकी और रसायन विज्ञान यानी कि फिजिक्स और केमिस्ट्री में।
2020 में भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किन तीन आ, मैं बात करूं वैज्ञानिकों को सम्मानित किया गया है? तो रेजर पेनरोज, रेनहार्ड गेंजेल और एंड्रिया गेस को। तो डी जो है करेक्ट आंसर होगा। अल्फ्रेड नोबेल किस देश के रहने वाले थे? स्वीडन के थे, स्टॉकहोम में इनका जन्म हुआ था। भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान करता है? तो the Royal Swedish Academy of Science. And the last question, 2004 में शांति का नोबेल पुरस्कार जो है नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो ये थे वंगारी माथाई। ठीक है, सो गाइज़ ये जो थी हमारी आज की वीडियो थी। आई होप वीडियो आपको पसंद आया हो। प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा और भी डेली अपडेट्स के लिए आप हमें फेसबुक, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम से अगर आप लिंक से ज्वाइन नहीं कर पा रहे हैं तो आप डायरेक्टली जो है Online StudyPoint सर्च कर लीजिए टेलीग्राम पे। इसके अलावा वीडियो की पीडीएफ के लिए मोबाइल एप्लीकेशन एंड और भी जो हमारे चैनल्स हैं जो आपकी प्रिपरेशन के लिए बनाए गए हैं, आप उन पर भी हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा आज एक इंपॉर्टेंट ऑडियो जो है खबरी पर अपलोड हुआ है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके बारे में आपको जानने को मिलेगा। Okay, thank you.